अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम Hot-Tek की न्यूली डेवलप्ड मशीन को डिस्कस करेंगे जो कि thread trimming machine है। ये बेसिकली तकरीबन हर गारमेंट इंडस्ट्री की एक डिमांड है, जो चाहे वो वर्क वियर हो या स्पोर्ट्स गारमेंट्स मैन्युफैक्चर हो, किसी भी तरह का गारमेंट्स हो, उसकी एक डिमांड है। ये बेसिकली जो आपके गारमेंट जब बनता है तो उसमें थ्रेड्स ओवरला के डिफरेंट थ्रेड्स जो हैं वो बाहर निकले होते हैं, उसकी ट्रिमिंग के लिए यूज़ की जाती है। ये जो मशीन है ये डबल हेड मशीन है, इसके दो ट्रिमिंग हेड्स हैं। एक टाइम में जो है ना वो दो पर्सन इसमें काम कर सकते हैं इस पर। तो सबसे पहले हम क्या इसको देखेंगे, यहाँ से जो रेड बटन है ये इसका ऑन ऑफ बटन है, यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे और उस पे आपको एक वॉल्यूम नज़र आ रहा है। ये वॉल्यूम बेसिकली इसके अंदर जो वैक्यूम क्रिएट होता है उसकी स्ट्रेंथ है। वॉल्यूम ज़्यादा कर देंगे तो वैक्यूम ज़्यादा क्रिएट होगा, वॉल्यूम कम करेंगे तो वैक्यूम कम क्रिएट होगा। जैसा कि ये देखें यहाँ पे वॉल्यूम ज़्यादा हो गया है, अगर हम इसको कम करेंगे तो वॉल्यूम कम होता जाएगा और यहाँ पे ज़ीरो पे आके बिल्कुल ये वॉल्यूम, इसका जो वैक्यूम है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। ये डिपेंड करता है आपके थ्रेड्स, अगर बड़े थ्रेड्स हैं तो आप ज़्यादा वैक्यूम कर लेंगे, अगर छोटे थ्रेड्स हैं तो कम वैक्यूम पे भी वो सक कर लेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ये टाइमर नज़र आ रहा है, ये टाइमर बेसिकली इसकी लुब्रिकेशन का टाइम है। आपको पता है जब भी इस तरह की कोई इस टाइप की मशीनरी होती है उसमें लुब्रिकेशन ज़रूरी होती है। उसके लिए यहाँ पे सबसे पहले ये बोतल है, यहाँ पे आपने वाइट ऑयल डालना है इसके अंदर। <clears throat> White oil के बाद ये लुब्रिकेशन के दो ऑप्शंस हैं इसमें, एक मैनुअल डिस्पेंस है, एक ऑटोमेटिक लुब्रिकेशन है। मैनुअल डिस्पेंस में ये होता है कि जब आप ये मैनुअल डिस्पेंस का बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ से जो वाइट ऑयल का ड्रॉप है वो इसके अंदर चला जाएगा, जब भी आपने प्रेस करना उस टाइम जाएगा। अगर ये ऑटोमेटिक लुब्रिकेशन है, ऑटोमेटिक लुब्रिकेशन में ये है कि आपने जितना टाइम सेट कर दिया है, फॉर एग्जांपल दो मिनट किए हैं, तीन मिनट किए हैं, जितना भी टाइम सेट किया है उतने टाइम के बाद ऑटोमेटिकली ड्रॉप चला जाएगा और इसकी जो है वो लुब्रिकेशन हो जाएगी। बाद <clears throat> देखें ये थ्रेड्स जो ट्रिमिंग करने के बाद जो थ्रेड्स हैं वो यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे। ये इसकी विंडो है, इसको हम ओपन करेंगे, ये लॉक ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो है ना वो थ्रेड्स आपके सारे यहाँ पे इकट्ठे हो जाएंगे। ये इसका वैक्यूम, यहाँ पे इसके जितने भी थ्रेड्स हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे। थोड़ी देर के बाद आप दो तीन घंटे के बाद यहाँ से थ्रेड्स जो हैं वो इसको क्लीन आउट कर दीजिएगा और इसको बंद कर सकते हैं। देखिए ये हमारे पास एक गारमेंट है जिसमें आ, कुछ थ्रेड्स निकले हुए हैं। अब हम ये जो थ्रेड्स हैं ना ये इस मशीन से मैं आपको इसकी ट्रिमिंग करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले ये मशीन ऑन है हमारी, तो उस उसके बाद हमने ये ट्रिमर को ऑन करना है। ट्रिमर ऑन करने के बाद हमने ये इसको वैक्यूम ऑन कर लेना है।
अब देखें कि जो हमने ट्रिमिंग की है ना, उसके थ्रेड्स मैं आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर होंगे। ये देखिएगा, ये वही थ्रेड्स हैं जो हमने अभी ट्रिमिंग की है।